नमस्कार मित्रो स्वागत छे तमारू आपने यूटूब चैनल क्यू सर्मा तो मित्रो आज ना वीडियो मा एलेके टाट हायर सेकंडर स्पेस्चल डबल धमाल MCQS मा आपने एपिसोड नंबर पांच नी वाद करवाना छिए अने आज ना एपिसोड मू आपनो सब्जेक्ट इलेके आपनो विशाय छे वर्ग वियवार अने मुल्यांकन तो आप वर्ग वियवार अने मुल्यांकन मित्रो एक इंपोर्टन सब्जेक्ट छे प्रिलीम्स माटे कारण के प्रिलिम्स मा मित्रों वर्ग व्यवार आने मुल्यांकन माधी प्रश्णू आवता रहेला ची तो आजनों जे टॉपिक छे एमा मित्रों सब टॉपिक कया कया हाशे तो शिक्षन व्यवार आशे माइक्रो टीचिंग, अध्यापन काउशल्यो, अध्यापन सुत्रो, अध्यापन पद्धतियो, अध्यापन प्रविदियो, मुल्यांकन अने ख्रियत्मक्सन शुद्धन तो आटला टॉपिक नों समाविश मित्रों आजना वीडियो मा करवा मावे छे, अने आने लगता तमामें तमाम MCQS नी चर्चा आधना वीडियो मा आपने करवाना श्ये तो मित्रों आप बद्धिच PDF मेरा माटे तमें हमनाज आपने टेलिग्राम चैनल मा जोड़ाई जाओ, कि आ दरेक ए दरेक PDF तमने ए चैनल माथी मरी जाए छे अने लिंक आपने डिस्क्रिप्चन बख्स मा आपने लिए छे, तो हमनाज ए PDF माटे तमें जोड़ाई जाओ और बद्धी माहिते पन्वाटे पन एमाँ जोड़ाई जाओ तो शरुवात करें मित्रों वर्ग व्यवार अने मुल्यां करनी तो question number 1 छे के वर्ग व्यवार पुथ्था करन साथे कोणू नाम संक्रायलू छे मित्रो question number 1 छू क्या मागे छे के वर्ग व्यवार पुथा करन साथे कोणू नाम संक्रायलू छे option A छे Erickson, option B छे Ned Flanders, option C छे Adams, अने option D छे Alexander तो याद राखी शुमित्रो कि वर्ग व्यवार पुथाकरन साथे एड नेड फ्रेंडर्षनू नाम संक्रायलुचे जेमने वर्ग व्यवार ने असर कारक बनावा माटे शुआ आपी होतु तो 10 गटको नी रचना कड़ी हाती अनि ए 10 गटको माँ शिख्षक नी वाद्चित विद्यार्थेशने वादचित शिक्षकनी वादचित मा अबण मित्रो शिक्षकनी परोक्स असर प्रत्यक्स असर 19 Secondly फिस्तिते मित्रों यह आखुवर्गी करन आपने आपने अपने अपनी आप्लिकेशन छे is the code संगा भनी चुक्या चिए तो next छे मित्रो question number 2 अने question number 2 शुके वामागे छे तो व्यक्तित्व विकास पत्रक B शु मित्रो व्यक्तित्व विकास पत्रक B माकूल केटला विधानो होय छे तो option छे मित्रो option A 30, option B 40, option C 20 अने option D 22 आपने जारे पत्रक बन्या हाता जिस्ति आटी द्वराजे तयर करवा माँ आवता पत्रक हो छे पत्रक A, पत्रक B, पत्रक C, पत्रक D1, D2, पत्रक E अने पत्रक F आप बदाज पत्रकोंनी चर्चा करियाती एमा आपने व्यक्तित्व विकास पत्रक बी जो विवतू अने वक्तित्व विकास पत्रक बीमा कुल केटला विधानों हता तो याद राखिशू के कुल मित्रों व्यक्तित्व विकास पत्रक बीमा कुल 40 विधानों होई छे किला विधानों होई छे 40 विधानों एमाथी 31 विधानों होई छे ए अल्रेडी अवेलेबल होई छे अंदर जैरे 9 विधानों होई छे ए शिक्षके जाते लखवाना होई छे कौने मित्रों तो शिक्षके जाते विद्यार्थिना व्यक्तीत्व विकास नेधारे नव विधानों शिक्षके जाते बदावाना होगे जारे 31 विधानों अल्रेडि अविलेबला होगे एम करीने कुल 40 विदानों व्यक्तित्व विकास पत्रक भी मा होय छे तो अई थी मित्रों आपनों अप्षन नंबर B राइट आंसर थाई जैसे खास याद करीशू नेक्स्ट बात करिए तो question number 3 छे अनि 3 नंबर नो question छे के शिक्षन खेत्रमा क्रियात्मक संशो दन्नों विचार सव प्रथम कोणे करे होतो क्रियात्मक संशो दन्नों विचार करनार मनोवे ज्यानी कोण हता option A John Dewey, option B Simon, option C Stephen कोडे आनि option D गुणवांच छे तो मित्रों फटाफर comment box मा अंसर आपी दो के शिक्षन खेत्रमा क्रियात्मक संशो दन्नों विचार करवानों फारो क्वणा द्वारा कोणे यश आपवामों आवे छे तो याद राखिशू के शिक्षन खेत्रमा सव प्रत्रम जो क्रियात्मक संशो दन्न करी हो है तो क्वणे करी होतू तो Stephen कोडे करी होतू मित्रों क्वणे करी होतू Stephen कोडे करी होतू यह लिए के अई थी आपरो option number C right answer थाई जाशे साथे साथे याद राखिशू के गुणवंच शाह मित्रों क्रियात्मक संशो दन्ने शू कई होतू तो गुणवंच शाह क्रियात्मक संशो दन्ने एक नानी सिंचाय योजना कही होतू एक नानी सिंचाय योजना एले के नानी सिंजा योजना साथे क्रियात्मक संशुदनने संकरवानो यश्कोने आपपाम आवे छे तो गुणवंत शाहने आपपाम आवे छे आवस्तु साथे साथे आपने याद राखी लाइशू नेक्स्ट बाद करिए तो नेक्स्ट बाद करिए पहला मित्रो तमने जनाविदो क्या त्यारे आपनी एपलिकेशन मा बार तारिक सुधी ओफर प्राइस चालू छे जे त्रण महिना माटे 609 रूपिया औने 6 महिना माटे 909 रूपिया एटले के टाट हायर सेकंडरे नो जे अपनों English नो कौ्ष् जे हैना माटे छे साथे-साथे English ना कौौर्य साथे मित्रो आपने मनो भिजनानको नो कौर्स पमने फ्री आपवमा आवे छे फ्री आपकोस्ट छे आज ए इंगलीन्चत नो कौर्से एमा मित्रो तमने अपने अंग्रेजी पार्ट टू अने पाठ्थे पुस्ट्रकों नो संपून अभ्यक्सक्रम देन साथे साथे एक्सरसाइस पन सौल करीशू अने ओल्डैडी मित्रो अंग्रेजी मेथड ना जे लेक्चर रेकोर्डेट वीडियो चे ए मुकवा मा आवे छ तो अत्यारिज मित्रो डिस्क्रिप्शन बोक्स मा थी लिंक मरी जर्शे तमने अप्लेकेशन नी तो हम नाज विजट करी ले जू नेक्स्ट वाद करिए मित्रों तो क्विस्चन नंबर 4 चे और चार नंबर नो क्विस्चन शुקया हमागेच्छे तो व्यक्टि स्थर सम प्रत्यक्ष्मापन, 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 प्रत्य अंसर जणावतार है जो छेथी करीने तमारों मुल्यांकन तमने ख्याल आवी जाए नेक्स्ट बाद करिए तो क्विश्चन नंबर पांच आने पांच नंबर नों क्विश्चन शुके हमागे छे मित्रो हर्बर्ट स्पेंसर ए कया पुस्तक माथी अध्यापन सुत्रों रजु करयो हतो एले के हर्बर्ट स्पेंसर दारा जे अध्यापन सुत्रों रजु करवा मा आवे हता अध्यापन सुत्रों मित्रों कया पुस्तक माथी रजु करवा मा आवे हता option ये चे केरवनी, option भी चे बनतर, option सी चे education, अने option डी चे जीवन सिक्षन तो फटाफट comment box पांसर आपी देशू, के Herbert Spencer द्वारा मित्रो याद राखी लेशू आपने बदा के जे education नामनू जे पुस्तक छे, आ education नामना पुस्तक माती हर्बर स्पेंसर ए अध्यापन सुत्रो नी रजुआत करी हती, शू मित्रो तो जे education नामनू पुस्तक छे, एमाती मित्रो हर्बर स्पेंसर ए अध्यापन सुत्रो नी रचना करी हती, यह लेके अई थी आपरो option number C, right answer, थाई जैसे खास मित्रो याद करी लेशू, next वाद करिए, तो question number 6, आनी 6 नमबर नो question छे, वर्ग व्यावार तपास्वा, नेड फ्लेंडर से किटला गटको सुच्वे, हमराज मित्रो आप रचना नी आपने वाद करी चुक्या चीए, question number 1 मा, के वर्ग व्यावार ना प्रुथ्यकरन साथे कौनू नाम संक्रायल होतू, तो नेड फ्लेंडर से नाम संक्रायल होतू, तो अई प्रशन हो छे, के वर्ग व्यावार तपास्वा माटे नेड फ्लेंडर से क टल दस घटको सुच्वा मोँ आवया हता, यह लेगे, अई थी आपरो अप्शन नंबर सी राइट आंसर थाई जैसे, दस घटको माँ पन मित्रो शिक्षक नी वादचीत, विद्यार जीनी वादचीत अलग आवशे, यह माँ पन शिक्षक नी वादचीत माँ परोक्षसर तो आखास मित्रो घटको हचे जे तयार करे ले जो, जी अप्लिकेशन माँ तमने आपने भणावेला छे, तो खास आतयार करे लेवाणा next वाद करिए, तो next छे question number 7, अने 7 number नो question छे, अध्यापन सुत्रो शानी निपच छे, खास याद राखिशू मित्रों, मोश्ट आया भी प्रश्ण छे, कि आपना जे अध्यापन सुत्रों छे, ए शानी निपच छे मित्रो, option A, अनुबव, option B, विचार, option C, निरिक्षन, अने option D, आपेल, तमाम, तो शूँ आवशे मित्रों, अध्यापन शुत्रों छानी निपच छे, तो याद राखिशू, कि अध्यापन सुत्रों छे, ए अनुबव, विचार, अने निरिक्षन, आ 3-3 निपच छे, ए तर 2-3 ना आधरे मित्रों, अध्यापन सुत्रों तयार करव आवेला चे एक शिक्षक नो अनुबव एक शिक्षक नो विचार एक शिक्षक नो निरिक्षण आ बद्धाने आवड़ी लेतु एक अध्यापन सुत्र तयार करवा मुँ आवियोतु जेती करेने आ बद्धाज विचारोंनों समावेश थाई जाए तो अई थी आपनो राइ जनावी दऊ के जिने पन अत्यार सीज मेंसनी तयारी करवी छे ए लोको ए खास अत्यारे तमने गुजराती भाशा पेपर वन मुख्य परिक्ष्या माटे नो जे कोर्स छे ए पलस साथे साथे मनोविग्यान पार्ट वन नो कोर्स एलेके आ कोर्स मित्रों कॉम्बो कोर्स कही अनि या कॉम्बो कोर्स मित्रों तमने मात्र ने मात्र पांसो ने नववाणू मा पडशे आनी ओफर मित्रों 12 जुलाई सुधी जे दस जुन नहीं 12 जुलाई सुधे मित्रों तमने पांसो ने नववाणू मा कोर्स पडशे जे मा गुजराती भाशा पेपर वन अने मनोव ग्ण्यान विशय नू संपून रेकोडेट वीडियो मढशे अल्लेडी अवेलेबल छे भाषा ना जे पेपर वन चे एना तमामे तमाम टोपिक नो समावेश थाई चे शे शाथे बाषा पेपर वन ना व्याकरण विभाग नू मट्रियल पन तमने मढशे अन्ने एनो प्रू व्याकरण सिक्षन माटे कई पद्धती उप्योगी रहे शे यली के व्याकरण सिक्षन माटे कई पद्धती उप्योगी रहे शे व्याकरण सिक्षन माटे कई पद्धती उप्योगी रहे शे यली के व्याकरण सिक्षन माटे कई पद्धती उप्योगी रहे शे यली के व् उप्योगी रेक्षे, option A, कथन पद्धादी, option B, प्रयोग पद्धादी, option C, भाषा संसर्ख पद्धादी, औने option D, नाट्टी करन पद्धादी, तो सिध्ये सिधु मगनमा ख्यालावी जाए, के व्याकरण नी वाद थाई छे, एटले के बाषा नी वाद थाई छे, तो व् प्रोजेक्ट पद्धादी, शिक्षर्ण ना कया सिध्धाथ पर रचाय ली छे, प्रोजेक्ट पद्धाथी छे, ए मित्रो व्यहारवाधी एक पंद नाई, तो अईती आपने याद राकिशू, के प्रोजेक्ट पद्धाथी एले करिया द्धाद्धा छे, option B, व्यहवार वादियों लेके ज्वन्डूई ने मित्रों क्रिया और अनुबव बन्ने उपर भारापता हता शू व्यहवार वादियों छे एक क्रिया और अनुबव बन्ने उपर भारापता हता एटलाज माटे आपने कई शक्किये के प्रजेक्ट पद्दती छे ए मित्रों क्र पर्जेक्ट पर्दती रचायली चैनल इनों सिद्धान मित्रों क्रिया द्वारा अने अनुबाव द्वारा रहेशें अई थी आपरों ऑप्षन थाई ये शे ऑप्षन नमबर C के A अने B बनने साचा चे नेक्स्ट बात करिए तो नेक्स्ट छे मित्रों question number 10 आने 10 number question मित्रों शुक्या बागे छे तो पूर्ण पर्थी खंड तरप सुत्र कया सिद्धान पर आधारीद चे जारे पन आध्यापन सुत्रों नी चर्चा करी हती त्यारे तमने जनावी हतु क्या दरेके दरेक सुत्र मित्रों मेथड माँ पूछाये साथे मनोविग्ना वर्ग्वेवार्ण विभाग माँ पुछाये चे तो याद राखी शू के पून पर्थी खंड तरप येटले शू मित्रो तो याद राखी शू के आजे सिद्धान चे ये हम्मेशा समस्टी वादी सिद्धान पर आधार चे शू मित्रो समस्टी वादी सिद्धान येने आप आपने याद हुआ जोई है तो आइथी आपनो राइट आंसर थाई जैसे ओप्शन नंबर बी नेक्स्ट बाद करिए तो etical पुच्वाज मित्रों आनाप बाराप पुच्वाज जोये कि सिक्षक जारे प्रस्ण पुच्वाजमाच समर्थन पुच्वाजा अनी disorder है तो याद राखे शो मित्रो, सुचक प्रश्णों एटले, कि जेमा संभाव ना व्यक्त थती होई, हाके ना वारा प्रश्णों होई, एन्ने आपने सुचक प्रश्णों कहिए ची, तो एपन मित्रों शिक्षके पुछवा जोई ये, नई, साथे साथे पढ़गा रुख प्रश् अने समर्थन प्रश्णों, तो आ त्रणे त्रण प्रश्णों विद्यार्थी ने सिख्षके कोई दिवस पुछवा जोई ये, येन्नू आउट्पूट सारू एवो मरी शके, नै, माटे अईथी आपनो question number again नो right answer थाई जाशे option number D, आखास याद करी लाईशू, next वाद कर question number 12 चे, अने बार नंबर नो question चुके अमागे चे मित्रो, क्रियात्मक संशो दन्ना कया तबक के समस्यानू विशलेशन अने उतकल्पनानी रचना थाई चे मित्रो, खास याद राखिशू, most time भी प्रश्टकाई चेकाई, कि क्रियात्मक संशो दन्ना, क्रियात्मक संशो अने उतकल्पनानी रचना थाई चे मित्रो, option चे प्रारंबिक तबक को, option भी चे निदनात्मक तबक को, option सी चे उप्चारत्मक तबक को, अने option डी चे एक पंड नही, तो खास मित्रो अई हू तमने जणाओ, तो दरेक ये दरेक विद्यार्थिना मगज मा एकज आंसर प्रारंबिक तबक को, एटले के क्रियात्मक संशुदन ना प्रारंबिक तबक के समस्यानु विस्लेशन थाई चे औने उतकल्पनानी रचना थाई चे, उतकल्पनानी मित्रो वाद करवामा आवे, तो उतकल्पनानु निदान उप्चारत्मक तबक कामा थाई चे, आपनों राइट आंसर थाई जैसे ओप्शन नंबर ए नेक्स्ट वाद करिए तो क्विस्चन नंबर तेर चे अने तेर नंबर नों क्विस्चन शुके आमागे छे मित्रों वन ओरक पर्थी खास याद राखिशू वन ओरक पर्थी शब्द अने त्यार बाद वाक्यों वांच्ता शिखवामा अध्यापन ना क्या सुत्रन उप्योग थाई छे खास मीत्रों शुके आमा गेजे कि 1 ओरक परती शब्द अने शब्द परती वाक्यों वांच्टा शिखवू आमा मीत्रों शिक्षक द्वारा कया अध्यापन सुत्रान उप्योग करवामों आवेलों छे ओप्षण ये पून परती खंड थरफ, ओप्षण भी चे ग्न्यात परती अग्न्यात तरफ, ओप्षण सी चे सरर परती कठीन तरफ, अने औप्षण डीth छे मूर्थ परती अमूर्थ तरफ, तो फटापट कोमेंट बॉक्स मा अंसरा आपीदो, कि 1 ओरक परती शब्द, ए याद राखी शु सव प्रत्य वंड येलेक लेटर एन एक सररव भाशा मांती आपने कठीन तरप लए गया शु एक सरर वेव मां दि आपने आपने कठीन वेव आपर लए गया तो अई थी आपर उप्जन नंबर C राइट अंसर था है येशे कि सरर पर ती इस अध्यापन सुद्रों क्लियर होवा जो ये खास याद राखी लाइशु देख्ष्ट वाद करिए तो क्वेस्चन नंबर चाउद आने चाउद नंबर नो क्वेस्चन शुक्या हम आगे छे मित्रों कोई आदर्श व्यक्ति नू आलेखन करवा कई पद्धती उप्योगी छे मोष्ट आयांबी प्रश्ण चे मित्रों कोई पन आदर्श व्यक्ति यलेगे आईडियल पर्शन नू आलेखन करूँ छे आपने तो एक कई पद्धती द्वारा आपने कड़ी शक्रीशु ओप्षण येजे कुद्रती प्रदेश पद्धती ओप्षण भी छे रसास्वात पद्धती ओप्षण सी चे संशोद नात पद्धती अने ओप्षण डी चे जीवन हुरतान पद्धती तो याद राखी शु मित्रों कि जारे पन कोई आईडियल व्यक्ति येट कोई आदर्श व्यक्ति नू आपने आलेखन करवा जाईडिया छे त्यारे मित्रों आपने एक कई पद्धती चे तो जीवन हुरतान पद्धती थी आपने अनुआ अलेखन करिये छीए एटे के अई थी आपरो अप्षण नंबर डी राइट आंसर थाई जैसे खास याद करी लाईशु नेक्स्ट बाद करिये तो नेक्स्ट चे ग्वेस्चन नंबर पंदर आने 15 नंबर नों क्वेस्चन शुके आमा आगे चे मित्रो तो निचे ना माथी कयू नकारात्मक अशाब्दिक स्रुदर्ड़क गनाए मित्रो खास मित्रो भाराब जो नकारात्मक स्रुदर्ड़क तो खरू शो मित्रो नकारात्मक स्रुदर्ड़क तो खरू परन्तु केवू तो अशाब्दिक तो नकारात्मक अशाब् आपने कईउ पूछूचे यवा चदावए और आपने कईउ पूछी एवा चाडावए नोड़ा कीसे पूछी क्लिओं श्रूडड़क थाई गयू नकारात्मक शाब्दिक श्रूडड़क थाई गयू तो अई सी ओप्षन पन नहीं आवी शेके आथे साथे जो तो बेव कूपनू संभोधन करू एले के आपने कोई विध्यार्धीने बेव कूप कहिए चिये संभोधन करिये चिये तो एपन मित् श्रूड़क शाब्दिक श्रूड़क गणा शेक एले के अई थी आपरो अप्षन नंबर ए राइट आंसर थाई जशे आखास मगज मां आपने क्लियर करी लाइए नेक्स्ट बात करिए तो क्विश्चन नंबर सोड छे अने सोड नंबर नो क्विश्चन शुक्या हमागे श्रूड़क शाब्दिक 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 नठी ये कोई छे तो project नी पसंडगी आयो जन अने मुल लेकर साथ है त्रण्टों मित्रों project पध्द्धादी ना सोपानों dov linguistic ना 50 a त्रण exports मारी अप्छापर नवह सवय निवा न श्रतर नंस पी आपी एन्य मित्रों एनु नव शरूप कौने आपीव तमामे तमाम वस्तु आपने शिखी गया छिए तमामे तमाम वस्तु आ मित्रों याद करी ले जो नेक्स्ट बात करिए तो question number 70 ने 70 number नो question शुक्या हमागे चे मित्रो माइक्रो टीचिंग माँ शिक्षन नी कई बाबत हस्त घत करवा मौ आवे छे मित्रों हमना जे आपने टाच सेकन्डरी नी परिक्षा गई एमा मित्रों जे पार्ट टू हतो मेंस परिक्षा एमा आखी माइक्रो टीचिंग नी भात पुछवा मावी आती एले के माइक्रो टीचिंग लखवानू कहवा मावी हतु तो आपने माइक्रो टीचिंग भी से अत्यारे जाने लूँ अशे तो एमेंस मा पन काम लागी शके जेले आपने ये पन तैयारी साथे साथे राखी शू तो शू आवे चे ओप्षण एचे शिक्षण पद दी ओप्षण भी जे शिक्षण ना सुत्रो ओप्षण सी चे शिक्षण नी प्रयुक्टियो ओप्षण डी जे शिक्षण ना कौशल्यो तो याद राखीशू के माइक्रोटीचिंग माँ सिक्षन नी कई बाबत हस्त गत करवामा आवे छे तो माइक्रोटीचिंग माँ सिक्षन ना जे कौशल्यो छे अध्यापन कौशल्यो छे तमामे तमाम अध्यापन कौशल्यों मित्रों हस्त गत इलेके शिख्वामों आवे छे अनि सेना द्वारा शिख्वामों आवे छे तो माइक्रो टीचिंग द्वारा शिख्वामों आवे छे अनि ए माइक्रो टीचिंग 5-7 मिनिट नू हुआ छे एना जे सोपा नोचे एमा धी पसार थाई ने आपने सिक्षन ना काउशल्यों ने हस्त गत करिये छिए एमा मित्रों आपने प्राविन्या मेरविये छिए तो आ वस्तु याद करी लाइशु तो याद राविये लाओ आपने अट्रों आप्षन नामबर डी राइट आंसर थाई जैसे खास याद करी शु नेक्ट वाद करिए तो क्वेस्चन नामबर अडार आने अडार नामबर नों क्वेस्चन शुक्या मागे छे तो मुल्यांकन नी प्रक्रिया समझावा माटे मुल्यांकन त्रिकोंड कोणे रजु कर्यो मुल्यांकन नी जे प्रक्रिया चे और समझावा माटे आपनों जे मुल्यांकन त्रिकोंड चे कोणे रजु कर्यो option ने चे Adams, option B चे Bloom, option C चे Morgan औने option D चे Land तो याद राखिशू के मुल्यांकन नी वात आवे अने हमापन मुल्यांकन त्रिकौन नी वात आवे त्यारे एकज व्यक्ति मगजमा आवे कौन? तो Benjamin S Bloom कौन नी तरो? Benjamin S Bloom तो मुल्यांकन नी प्रक्रिया समझावा माटे मुल्यांकन त्रिकौन कौने रजू करे होतो? तो Blue में रजू करे होतो? तो अई थी आपरो option नंबर B राइट आंसर थाई जैसे खास मगजमा क्लियर करी लेशू नेक्स्ट बात करिये तो नेक्स्ट जै क्विश्चन नंबर में 11 अने 11 ओपचन सी विशाय वस्तू और उपशन डी कापा कारिये सुआविशाक के मित्रों फटा पर कॉमेंट बख्स मा असरापीदो याद राखी शूँ के कापा कारिये जे चे आपनों जे बॉरड वर्क छे इमित्रों आपनों अरिशो कही शेका कापा काड़िये तो अई थी आपरो अप्शन नंबर डी राइट आंसर थाई जैसे खास मगन माँ क्लियर करी लाई शू नेक्स्ट बात करिए नेक्स्ट से मित्रों क्वेश्चन नंबर विस अने विस नंबर नों क्वेश्चन शुक्या मागे छे कि निचे नामा थी कई पद्धादियों आप पद्धादियों नी चर्चा आपने करी हती के शिक्षक नेक्जे केंद्रा मों राखे छे ने शिक्षक केंद्री पद्धादियों तरीके आपने वो लखिये छिए तो कई पद्धादी प्रजेक्ट पद्धादी वर्णात्मक पद्धादी संशोदन पद्धती के चर्चा पद्धती तो याद राखी शू अई थी मित्रों आपने के वर्णनात्मक जे पद्धती छे ए पद्धती शिक्षक कैंदरी पद्धती कई शेकाए तो अई थी आपरो ऑप्षन नंबर बी राइट आंसर थाई जाशे खास मगदमा कलियर करे लाई शू नेक्स्ट बाद करिए तो नेक्स्ट छे क्वेस्चन नंबर एक्विस नंबर नो क्वेस्चन शू क्या हमागे जे मित्रों तो वर्ग व्यहवार दर्मियान शिक्षक के विद्ध्यार्थी ने कई बाबत नी विशेश तक आपी जोई है ये लिएक शिक्षक द्वारा आपने बद्धानिच्ख ख्याल छे कि विद्ध्यार्थी पोता ना विचारोय रजू करिशत है ये माट पोता ना विचारोय रजू करवानी एक विशेश तक अपने एक शिक्षक दरीकिया आप फी जोई है आवस्त्तु मग दमां क्लियर करिए शू क्वास federal नंबर माइक्रो टेचिंग नी शरुवात करनार कौन हता भारतमा सव प्रथम माइक्रो टेचिंग नी शरुवात कौने करी हती ओप्षन एचे बिके पासी ओप्षन छे रामानुज ओप्षन सी चे डीडी तीवारी और ओप्षन डीचे गिजुबाई बदेगा तो अई थी आपने याद राखी लएशू के भारत मां सव प्रथम मायक्रोटीचिंग ने शर्वात करना रहता डीडी तीवारी कौन होतु मित्रो डीडी तीवारी तो अई थी आपरो अप्शन नंबर सी राइट अंसर थाई जैसे खास मगद मां कलियर करी लएशू नेक्ट बात करिए आगणनों क्विश्चन चे अने आगणनों क्विश्चन शुक्या मागे चे मित्रो तो आगणनों क्विश्चन चे के विशिष्ट उदाहरन पर्थी नियम तारवा मा आवे त्याने कई पद्धती कहवाए विशिष्ट उदाहरन पर्थी नियम तरब जा तो मित्रों तम नी नी याद रखाइदी एल्फेके नियम पर्थी उदा हरन तो निग्मन पत्नाधी कubers चाछे था हुआँ करने मित्रों 3 स्वरूप मगि माया माहा नूबाव थाहता मित्रों Most IMP प्रेष्ण कहीं चेकाए की सिक्षन ना जे प्राध्योगी की करन्चे तो ए मित्रों 3 उप्सवरूप उप्षáfic February ुस सी प्रोफिशर jackets configurator प्राद्यियोकिक करणड ंचे एन्ट 30 मीत्रों प्रौफेसर लूम से आपए हाता नाज़ों अप्लियांकद DR, अजी कहा रूप्जे याध किले लहें सी नेक्सक्त बात कर ये तो next question छे मित्रू अप्चारिक मुल्यांकन मा कई बाबत नो समावेश थतो नथी खास मुल्यांकन मा बे प्रकार आपने जोया है ता एक तो अप्चारिक अने अनप्चारिक यहमा अप्चारिक जे मुल्यांकन छे यह मां कई बाबत नो समावेश थतो नथी मित्रो अप्षन एचे लेखित कसोटी अप्षन मीछे निरिक्षन अप्षन सी जे मौखिक प्रश्णों तरी अने अप्षन डी चे बी अने सी बनने तो याद राखीशू मित्रो आ निरिक्षण औने मौखिक प्रश्णों तरी छे ए अन अप्चारिक छे मित्रों शुचे अन अप्चारिक छे यारे लेखित कसोटी छे ए अप्चारिक छे तो अई मित्रों समावेश थतो नथी एवो कहवा मावी छे तो याद राखीशू के निरिक्षण औने मौखिक प्रश्णों तरी आप बनने छे ए मित्रों आपचारिक मुल्यांकर मा समावेश थतो नथी एड़ले के अई थी आपनों राइट आंसर थाई जाचे बी औने सी बनने एड़ले के ओप्शन नंबर डी तो खास मित्रों क्लियर करी लाइशू तो अई मित्रों आपने टोटल 25 क्वेशन जोया तो आप 25 से 25 क्वेशन माटे तमारी जो पेडियाइफ आनी जोयती होई तो तमें आपनी जे कवर टेलिग्राम चैनल चे एनी लिंक डिस्क्रिप्शन बक्स माँ चे एमा थी मित्रों जोईन थाई जो एमा तमने पीडियाफ आलरेडी अवेलेबल मरी जैशे साथे जादे जेने पन टाटनी मुख्य परिक्षा नी एकली मुख्य परिक्षा नो कोर्स जोयतो है गुजराती पेपर वन नो तो एपन पचाश्टर का डिस्काउन साथे अवेलेबल चे आपनी अप्लिकेशन माँ कि जेत तमने चार्चों ने नववान उरुपिया माँ पर चे